दोस्तो ये जो साड़े सीरियल दी दुनिया है न एवी बड़ी अनोखी है जब देखो स्यापे ही स्यापे अब तुसी देख लो जे ये स्यापे मस्तीच बदल जाए तो तुसी की करोगे अब लेलो साड़ी भाबी जी नोई भाबी जी दे घर दे भूतो दा साया मंडरा रहा सी और जे काम भी की ता साड़े सकसैना जी ने सकसैना जी नोई भी पूरा दिन खुराफात सूजनी सी लो तुसी देख लो भूती और तिवारी जी को हमेशा आपने यही कहते सुना होगा भावी जी घर पर है लेकिन अभी देवर कहेंगे भावी जी नहीं बलकि भूत जी घर पर है यकीन नहीं आया ना लेकिन माजरा यही चल रहा है भावी जी के सेट पर अब भावी जी के खर पर हुगा भूतों का साया और इस काम को अंज़ाम देंगे सक्सेना जी भावी जी घर पर है नहीं भूत घर पर है ऐसे चुड़ेल घर पर है और इसमें से आत्मा आने वाली है अभी और बहुत ही मज़ेदार को बहुत एंज़ॉय करेंगे इस एपिसोड को सीरिस्टी बहुत मज़ेदार है और सब को एक दूसरे के अंदर भूत आएगा और सब एक दूसरे की बूठ बनने के बार दाट बिचाले के हाथ लगी है तांत्रिक की किताब जिसमें प्रेतात्मा को पुराने की विधी है और तो और सक्षेना जी राट को तीन चुरैल के साथ खेल भी चुके हैं क्यों पका है? अभी जी को अगनी पापस है भाया पका मेरा हूँ यह सच कली रात को तीन चुरैलों के साथ खेला हूँ मैं रापश चुरैलों पिशने होती देना आपको दुनिया पता है? चुरैल होती है चुरैल नहीं होगी अगर मैंने साथ कर दिया तो क्या रहने है तुझे? यह ऐसा है कि भूती से तुम्हें बहुत ज़्यादा प्रेश आप सोच नहीं सकते हैं मैं भूतों से इश्ट करता हूँ बहुत अच्छे लगते हैं और यह एपिसोड मेरा बहुत फेवरिट होने वाला है क्योंकि इसके बहुत सारे बहुत सारे प्रेतात्माएं हैं I like it अब विभूती जी को आई अपने डादा जी की आर और डादा जी से मिनने के लिए विभूती ने रखी सक्सेना जी के सामने ये शट सही पकड़े हैं भाबी जी के घर पर होगा भूतों का साया अब भाबी जी के घर वाले कहेंगे भाबो भाबो भूत आया विभूती जी के समाचार प्लस